नमस्कार, मैं हूँ गोपी कृष्ण साहू और आप देख रहें मिडिया 24 न्यूज कुरूद जन्पत पंचयत अंतरगद ग्राम पंचयत सचिव संग अपनी विभिन मांगों को लेकर विगत 23 दिनों से अंदोलन में डटे हुए हैं जिसे भाजपत जन्पत सदस्चियों सहीत सरपन संग की भी समर्थन मिल रही है वहीं मांग पूर्ण नहीं होने पर सचिव संग ने आत्म दाह करने की चेतावनी भी दी है बता दे की पंचाय सचिवों के हरताल पर जाने से ग्रामिन इस्तर पर सारे सास्किय कारे अवरुद्ध हो गये हैं पंचायतों में जमिनी इस्तर के कारे करने वाले पंचाय सचिव सासन के 29 विभागों के कारे को समपादित करते हैं इनकी सास्किय करन की मांग है पंचाय सचिव संग के आंदोलन में कहा कि त्री इस्तरी पंचायती राज में ग्राम पंचायत सब्से नीजले इस्तर की जन सेवकी केंडर है समस्त प्रसास्निय कार एक ग्राम पंचायत के सच्यू से ही लिया जाता है जिनके हस्ताक्षर से जन्म बृत्यू प्रमान पच्र भी जारी होता है विडबना यह है कि इतने महत्वपून दस्तावेज पर अस्ताक्षर करने वाले पंजियक पंचाया सचिव साथ के कर्मचारी नहीं है इसलिए सरकारते मांग किया है वही संग के मांग को जायद बताते हुए सरपंच संग पूरुद ने भी इसका समर्षन किया है वही मांग पूरा नहीं करने पर सचिव संग आद्वदा करने की सितावनी की है दिनांग 26 दिसंबर 2020 से अनिस्चित कालिन हर्ताल पर बैठे हैं हमारी मुक्ठ मांगे सिफ एक ही है दो वर्स पस्चाथ परिच्छावदी समाप्त करते ही सास्की करन का आज देख रहे हैं पूरे जीला में एक आलम बना है या पूरे 36 गड़ में इस हीति यह होगी कि आज जितने भी कारी है आज सचिव के बिना विकलांग रूप से दिखाई दे रहा है आज के मानगे सिता-सिता मानिय भूकेद बगिल सरकार जी को मैं आवगत करना चाहूंगा कि आप जो है त्रीस तरी पंचैती को एक ससक्त बनाई है और बिना बोले आप मैं चाहूंगा कि आप जल्द जल्द घोशना करे और मीडिया के मादम से सचिव को एक प्रोसहान की रूप सवल सुरूप आप तो पुरा दमतरी जीला कर जो संख है और बांकी सरपंचों सी बात हुई तो सभी सरपंच साथ दे रहे हैं और पूरे करमचारी भी चाहर है कि इनका निमेती करन किया जाए क्योंकि पंचायती राज में गाउं एक की विकास जो धारा है पंचायत के सरपंच और सच्यू के उपर ही डिपेंड है तो हम चाहते हैं कि सच्यू को सरकारी भूसना किया जाए